ये एक All-in-One Knowledge वीडियो है जिसे देख लेने के बाद आपके मन में Time, Time Travel, Blackhall, Speed और Lightyear के बारे में कोई भी प्रश्न नहीं रहेगे। जिसमें सिर्फ आवाज मेरी है लेकिन एक एक सब्द Sir Stephen Hawking का है। जैसे के क्या समय यात्रा संभव है, क्या हम अतीत या भविश्य में जाने का Short Cut डून सकते हैं, क्या हम समय को कंट्रोल करने के लिए प्रकृति के नियमों का उपियोग कर सकते हैं। समय यात्रा को कई विज्यानिक छल या धोखा मानते हैं। मैं अपने स्वतंत्र विचारों से इन सबसे अलग ठलग ना हो जाओ। इसके कारण मैं इस विशय पे बात करने से हो सके उतना बचता हूँ। लेकिन इन दिनों मैं उतना सतर्क नहीं हूँ और उस आलोचनाओं की परवाह नहीं करता। दरसल मैं उन लोगों के जैसा ही हूँ जिन्होंने वज्यानिक पाशान यूग को बनाया था। अगर मेरे पास ताइम मसीन होती तो मैं मरलिन, मूंदरो और गैलेलियो को देख रहा होता। क्योंकि उन्होंने अपने दूर्बिन से आंत्रिक्स को देखने का नजर्या ही बदल दिया है। और शायद ब्रह्मान के अंकी यात्रा करके ये भी पता लगा था किया हमारा संपूर्ण ब्रह्मान खत्म होने वाला है। लेकिन आकिरकार ये कैसे संभव है। इसे समझने के लिए हमें समय को भौतिक विज्ञान की नजर से देखना होगा। फौर्थ डायमेंसन को इस नजरिये से देखना इतना मुश्किल भी नहीं है। हर सजाग विद्याती ये जानता है कि आप, मैं, यहां तक कि ये मेरी खुरसी, ये सब भौतिक चीजे तीन आयाम या थ्री डायमेंसन में मौजूद है। सब कुछ लंबाई, चोड़ाई और उंचाई में ही बसा है। लेकिन एक दूसरी तरह के भी लंबाई है, जो है समय की लंबाई। उदाहरन के लिए एक इंसान 80-100 सालों तक जिवित रहता है, लेकिन पाशान यूग के पत्थर 1000 सालों से खड़े है। और हमारा सौरे मंडल अर्बो वर्सों से मौजूद है, अर्था सब कुछ समय की लंबाई के साथ आंत्रिक्स में मौजूद है। समय की यात्रा का मतलब है इस 4th Dimension के मात्यम से यात्रा करना। इसे देखने और समझने के लिए कि इसका अर्थ क्या है। चलिए हम ये सोचते हैं के हम सामानने रोज की तरह कार में यात्रा कर रहे है। हम सीधी रेखा में कार चलाए तो हम एक ही Dimension में यात्रा कर रहे है। दाए या बाए मुडे तो हम दूसरे Dimension को भी जोड रहे है। और किसी पहाड़ी रास्तों में उपर नीचे कार चलाए तो हम उजाई या गहराई यानि धर Dimension को भी जोड रहे है। इसका मतलब हम तीनो Dimension में सरलता से यात्रा कर सकते हैं। लेकिन हम पृत्वी पर समय यात्रा कैसे कर सकते हैं। क्या चोथे आयाम के माध्यम से हम कोई रास्ता बना सकते हैं। आईए हम कुछ देर के लिए एक विज्ञान कथा फिल्म देखते हैं। टाइम ट्रेवल वाली फिल्मों में अकसर एक विशाल मसीन होती है जो उर्जा देती है। वो मसीन चोथे डाइमेंशन में एक रास्ता बना देती है जिसे हम काल में जाने की सुरंग भी कह सकते हैं। और काल यात्री एक बहुदूर इंसान जो थोड़ा बेवकुफ भी होता है तबी तो वो वो सुरंग में कुछ जाता है। ये जाने बिना ही के वो किस काल में पहुचने वाला है। ये राय भले ही दूर की और सेखचली के विचारों जैसी लगे। और शायद वास्तविक्ता इससे अलग हो लेकिन सच ये है के ये करपाना नामुमकिन नहीं है। ये विचार स्वयम इतना पागल नहीं है जितना इसे समझा जाता है। वाम होल सच तो ये है के हमारे चारों और वाम होल है लेकिन वो इतने छोटे है के हमें नजर नहीं आते। वाम होल बहुत ही छोटे होते हैं विकाल और अंतराल के चप्पे चप्पे पर है। आपको शायद ये बात अटपटी लग रही हो, लेकिन मैं आपको समझाता हूँ, कोई भी चीज ना तो समतल है ना ही ठोस, अगर आप ध्यान से देखे, तो आपको हर चीज में दरार, सुराग या जूर्री नजर आएगी, ये बहुतिकी का एक आम सिद्दान्थ है, जो काल पर भी लागू होता है, अब आप इस पूल टेबल को ही लीजिए, इसके सतह बिलकुल समतल सपाट लग रही है, लेकिन ध्यान से देखेगे, तो आपको सच का अंदाजा हो जाएगा, इसमें अंगिनत सुराग और दरारे है, यहा तक कि किसी चिकनी चीज में भी कई छोट रही है, पहले तिन डाइमेंसन में तो ये सब मैंने आपको बड़ी ही आसानी से दिखा दिया, लेकिन यकिन मानिये, चौछे डाइमेंसन में भी ये बात उतनी ही लागू होती है, काल या समय में भी छोटी-छोटी दरारे, जुर्रीया या गड़्डे है, अगर बहुत छ चोटे पैमाने पर बात करें मेरा मतलब है अनू और परमानू से भी चोटे पैमाने पर तो हमें वो मिलेगा जिसे कहते हैं quantum form यही वो जगह है जहाँ warm hole होते है काल और अंतराल के बीच आने जाने के ये चोटे चोटे रास्ते लगातार बनते और बन होते रहते हैं वो इस quantum जगत में हमेशा मौजूत रहते हैं असल में ये दो अलग-अलग जगाओं को और दो अलग-अलग काल को जोडते हैं लेकिन अफसोस की बात यह है कि यह वास्तविक सुरंगे सिर्फ एक सेंटिमीटर के एक खरव अरव्वे हिस्से जितनी जोटी होती है जाहिर सी बात है उससे कोई इनसान तो नहीं गुजर सकता लेकिन ये वाम होल टाइम मसीने हमारे लिए आधार बन सकती है कुछ वईज्यानिक मानते हैं कि इनमें से ही कई सुरंगों को कई खरब गुना बड़ा करके इतना बड़ा बना दिया जाए कि उनमें से कोई इनसान या अंतरिक्स यान गुजर सके अगर हमारे पास ऐसी टेकनोलोजी हो और हमें जरूरत भर की उर्जा मिल जाए तो शायद हम अंतरिक्स में एक विशाल वाम होल बना ले मैं ये नहीं कहे रहा के वो बन जाएगा लेकिन उसे बनाया जा सकता है और अगर वो बन गया तो हमारे लिए बड़ा ही कारगल यंत्रसाबित होगा उसका एक सिरा पुर्थी के पास होगा और दूसरा किसी बहुत दूर के ग्रह पर सैदान्तिक रूप में तो और भी बहतर हो सकता है अगर हम उसके दोनों छोर को एक ही जगह पर रखे और उनके बीच फासला अंतराल की बज़े काल का हो तो उससे होकर हमारा एक यान पृत्वी के करीब ही आएगा और जाएगा लेकिन उसका सफर हमारे अतीत में होगा हो सकता है कि हमारा यान डाइनासोर्स के सामने पहुच जाए ठीक उनके सामने अब मुझे भी लगने लगा है कि चारो डाइमेंसन में सोच पाना बहुत ही मुश्किल है और वर्म होल इतनी आसान चीज़ भी नहीं है कि जिसमें हम अपना सिर्क अपा सके लेकिन होसला मत हारिये मैंने एक ऐसे प्रयोग के बारे में सोचा है जिससे पता लग जाएगा कि क्या हम आज किसी वर्म होल के जड़िये समय यात्रा कर सकते है या फिर अभी नहीं तो आने वाले समय में मुझे छोटे मोटे प्रयोग करना और सेमपेन पीना पसंद है मैंने अपनी ये दोनों पसंदिदाल चीज़ों को साथ मिला कर ये देखने की कोशिश की कि काल यात्रा समभव है या नही मैं एक पार्टी दे रहा हूँ बविश्य की शेयर पर जाने वालों के स्वागत पे लेगिन मामले में एक पेच है वो ये कि मैं उसके बारे में उन्हें पार्टी खत्म होने के बाद ही बताऊंगा ये है वो निमंत्रन जिसमें काल और अंतराल के बारे में हर बात लिखी है मुझे उम्मीद है कि इसकी एक कौपी किसी ना किसी रूप में कई हजार सालों तक बची रहेगी हो सकता है कि किसी जर्ये ये भविश्य के किसी जीव को मिल जाए और वो वर्म हॉल टाइम मसिन के जरिये मेरी पार्टी में आने की कोशिश करे इससे ये साबित हो जाएगा कि एक दिन काल यात्रा जरूर संपव होगी और अब वो काल यात्री महमान यहां आते ही होगे 5, 4, 3, 2, 1, कोई नहीं आया मैं तो सोच रहा था कि भविश्य की मिस यूनिवर्स मेरे पास आएगी पर मेरा ये प्रयोग असफल क्यों रहा इसकी साइद एक वज़े ये है और वो वज़े बड़े लंबे समय से अतीत की काल यात्रा से जुड़ी हुई है वो समस्या है वीरोदा भास की वीरोदा भास के बारे में सोच कर ही हसी आती है इन में से सबसे बड़ा है जिसे हम Grandfather Paradox कहते है मैं आपको उसका ही एक नया रूप दिखाने चाह रहा हूँ जिसे मैं सनकी वज्यानिक का वीरोदा भास कहता हूँ मुझे फिल्मों में दिखाये जाने वाले वे ज्यानिक पसंद नहीं है क्योंकि अक्सर उन्हें सनकी या पागल दिखाया जाता है लेकिन ये वास्तों में सनकी है ये एक वीरोदाबास बनाना चाहता है और उसके लिए अपने जान भी देने के लिए तयार है जरा सोचिए कि किसी ने काल सुरंग में एक वाम होल बना लिया है और वो सिर्फ एक मिनिट पीछे जा सकता है वैसे तो एक मिनिट का वक्त ज्यादा नहीं लगता लेकिन एक मिनिट की काल यात्रा भी बड़ी मुसिबत बन सकती है उस वाम होल से वैज्यानिक देख सकता है कि मिनिट पर पहले वो कैसा था लेकिन अगर वो अपने मिनिट पर पहले वाले रूप की हत्या कर दे तो उसकी मौत हो चुकी है वो पिस्तॉल को जोड़ भी नहीं पाया था कि मारा गया लेकिन गोली किसने चलाई थी यही है विरोधापास इसका कोई मतलब नहीं होता इसकी वज़े से ही अंतरिक्ष वैज्यानिक दुविधा में रहते है इस तरह से वो बुनियादी नियम ही तूट जाएगा जिस वज़े से पूरा प्रमांड चल रहा है इससे हम किसी काम का अंजाम तो देख सकते है लेकिन उसे बदल नहीं सकते मुझे नहीं लग रहा कि कोई चीज खुद को नामुम्किन बना सकती है और अगर वो ऐसा कर पाती तो पूरे ब्रमान को अफरा तफ्री में जाने से कोई नहीं रोक सकता इसलिए कुछ ना कुछ ऐसा होता है जो विरोदाबास को रोकता है इसकी कोई ना कोई वजय तो जरूर है कि हमारे वईग्यानिक कभी इस हाल में नहीं पहुचते कि खुद को गोली मार दे मैं माफी चाहता हूँ लेकिन इस मामले में उस समस्या की जड़ वो वर्म होल ही था मैं तो इस नतिजे पर पहुचा हूँ कि इस तरीके के वर्म होल का वजूद ही नहीं हो सकता इसकी वज़े है फीडबेक अगर आप किसी संगीत समारोह में गए होगे तो इस आवाज को पहचानते होगे यही है फीडबेक वज़े भी बड़ी मामूली से है आवाज माइक्रोफोन में जाती है वो तारों से होती हुई आगे बढ़ती है और एम्प्लिफायर से तेज होकर स्पीकरों के जरीए बाहर आती है लेकिन यह स्पीकरों से निकली हुई आवाज माइक में बार-बार वापस जाती है तो उसका एक लूप बन जाएगा और आवाज लगातार तेज होती जाएगी अगर उसे रोका नहीं गया तो वो फीडबेंप पूरे साउंड सिस्टम को ही नश्ट कर देगा लूप बन जाता है और उसका फीडबेक इतना दमदार होता है कि उससे पूरा वाउम होल ही नश्ट हो जाता है इस वज़े से कह सकता हूँ के छोटे-छोटे वाउम होल तो आज भी है और शायद कल हम उसे बड़ा भी बना दे लेकिन वो उस लायक नहीं हो गए कि जिसका इस्तमाल टाइम मसिन की तरह किया जा सके यही वज़े है कि मेरी पार्टी में कोई नहीं आया मुझे तो लगता है कि किसी भी या किसी भी और तरीके से अतीत की कालियात्रा कर पाना नामुम्किन है ऐसा करने पर विरोधा भास होगा ही होगा अपसोज साइध हम कभी अतीत की कालियात्रा करने में काम्याब ना हो पाए इस बात से डाइनासोर की सिकारियों को बड़ा दुख होगा और इतिहास कार बड़े खुश होगे लेकिन कहानी यही खत्म नहीं होती समय किसी नदी की जलदारा की तरह आगे बढ़ता है और ऐसा लगता है कि हम समय के साथ बहे चले जा रहे है लेकिन समय एक दूसरे तरीके से भी नदी जैसा है वो अलग-अलग जगे पर अलग-अलग रफतार से बहता है और यही भविश्य की सेर की पुंजी है ये विचार दिया था सर एलबर्ट आइंस्टाइन ने सो साल से भी ज्यादा समय पहले उन्हें ये बात का अंदाजा था कि कुछ जगहों पर वक्त की गती बहुत धीमी हो जाती है और कुछ जगहों पर बहुत डेज और उनकी बात बिलकूल सही थी इसका सुबूत है हमारे ठीक उपर अंतरिक्ष में ये है Global Positioning System यानी GPS कई सारे उपक्रहों का वो नेटवर्ट जो पृत्वी के चारों और चक्कर लगाते है उपक्रह ही उपक्रह को रास्ता दिखाते है लेकिन उनसे ये भी पता लगता है कि अंतरिक्ष में वक्त की रफ्तार पृत्वी से तेज है हर यान के अंदर एक बेहत सतीक गड़ी लगी है इतनी सतीक होने के बाद भी वो हर रोज एक सेकंड के एक अरव्वे हिस्से जितनी तेज हो जाती है वो और ज्यादा बड़े नहीं इसके लिए उसे रोज ठीक करना पड़ता है अगर ऐसा नहीं किया जाये तो इस बहुत ही मामूली से बदलाव के कारण भी पूरा सिस्टम बिगड़ जाएगा उससे पृत्वी पर मौजूद हर यंत्र में रोजाना दस किलोमीटर जितना फर्क आ जाएगा और आप अंदाजा लगा सकते हैं कि इससे कितना फर्क पढ़ सकता है कितना हंगामा हो सकता है परन्तु समस्य उस गड़ियों में नहीं है यहाँ पर तो नीचे पृत्वी के मुकाबले वक्त ही ज्यादा तेजी से चलता है इस अनों के फर्क की असली वज़े है हमारी पृत्वी का बार आइंस्टाइन को अंदाजा था कि किसी पींट का असर वक्त पढ़ पड़ता है और वो नदी के दीमे बहावाले हिस्से की तरह वक्त की रफ्तार को कम करता है वो पिंट जितना भारी होगा वक्त पर खीचा भी उतना ही ज्यादा होगा और ये वो अनोखा सच है जिसके सहारे हम बविश्य की कालियत्र कर सकते है मानता हूँ के इस बात को समझना इतना आसान भी नहीं है इसलिए आपको एक आसान उदाहरन के रूप में समझाता हूँ ये है गीजा का मशहूर पिरामिड इसका वजन चार करोड टन से भी जादा है हर भारी पींड की तरह ये भी वक्त की रफ़तार को कम कर रहा है यहाँ पे ये असर बहुत कम है पृत्वी के मुकाबले एक अरवे हिससे जितना कम लेकिन अगर हम इसे काफी बढ़ा दे तो बात आपकी समझ में आ जाएगी लगेगा के यहाँ भी वही हो रहा है ठीक वैसे ही जैसे कई जगाहों पर नदी का बहाव कम हो जाता है यहाँ पर वक्त ही दूसरी जगाहों के मुकाबले कुछ दीरे चलता है ये असर है पिरामिट के भार का यही बदलाव हमारे लिए कालियात्रा के रास्ते खोलता है अगर हमें कालियात्रा करनी है तो हमें वो चीज चाहिए जो पिरामिट से कई ज्यादा भारी हो और मैं जानता हूँ के वो चीज क्या है हमारी आकाश गंगा के कैंद्र में हम से करीब 26,000 प्रकाश वर्स दूर मौजूद है हमारे पूरे तारा मंडल की सबसे भारी चीज और वो ढकी है कैस के बादलों और तारों से वो एक बहुत बड़ा ब्लेक होल है जिसका भार 40,000,000 सूर्य से भी बड़ा है और लगता है के वो अपने ही गुरुत्वा करसन के दबाव से इसके अंदर दब गए है हम उस ब्लेक होल के जितने करीब चाएगे गुरुत्वा करसन बल उतना ही ज्यादा होगा उसके ज्यादा करीब जाने पर तो प्रकास भी उसके चंगुल में आने से नहीं बच सकता वो श्याह अंदेरों में बसा करीब ताई करोड किलोमीटर बड़े व्यास का गोला है इस तरह के ब्लेक होल का समय पर बड़ा गहरा असर पड़ता है ये उसे उतना कम कर देता है कि ब्रमान का कोई और पिंड उसे उतना कम नहीं कर सकता और इससे वो एक कुदरती टाइम मसीन बन जाता है मैं तो ये सोच रहा हूँ कि किसी दिन कोई अंतरिक्षियान उसका फाइदा उठाने में काम्याब हो गया तो क्या होगा सबसे पहले तो उस अंत्रिक्ष यान को उसे अंदर खीचे जाने से बचना होगा इसके लिए उन्हें उसके किनारे से गुजरना होगा ताकि वो उसे खीच ना पाए उन्हें सही दिसा और रफतार बनाए रखनी होगी वरना वो बच नहीं पाएंगे अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो वो यान उसके करीब पांच करोड किलोमीटर बड़े व्यास की परिक्रमा करने लगेगा वहाँ वो बिलकुल सुरक्सित होगा उसकी रफतार इतनी होगी कि वो और आगे नहीं गिर पाएगा उस अभियान पर अगर कोई स्पेस एजन्सी पृत्वी या उस ब्लैक हॉल के काफी दूर से नियंतरन रख रही होगी तो उसे लगेगा कि उसका यान 16 मिनिट में एक चक्कर लगा रहा है लेकिन यान में बैठे वो बहदूर लोग उस विसाल पीन के बेहत करीब होगे और उनके लिए वक्त की रफतार काफी कम होगी वहाँ पर इसका असर भी पिरामीट या पृत्वी के कही पास होने के मुकाबले कई अलग होगा और यान के करमी दल के लिए तो वक्त करीब आधा हो जाएगा अपनी 16 मिनिट की परिक्रमा के लिए उन्हें सिर्फ 8 मिनिट ही महसूस होगे वो उसकी परिक्रमा करते रहेंगे और उस ब्लैक होल से कई दूर बैठे लोगों से आधा वक्त ही महसूस करते रहेंगे यान और उसका कर्मी दल समय की सेर कर रहा होगा काल यात्रा मान लिजे के उस यान में बैठे कर्मी दल ने पांच साल तक उस ब्लैक हॉल का चक्कर लगाया तब दुनिया दस साल आगे बढ़ चुकी होगी और जब वो पृत्वी पर वापस आएंगे तब उनके मुकाबले बाकी और लोगों की उम्र पांच साल ज्यादा होगी यान का कर्मी दल भविस्या की पृत्वी पर वापस आएगा उसने न सिर्फ अंतरिक्ष की सेर की होगी बलकि समय की भी सेर की होगी मतलब ये कि एक बहुत ही बड़ा ब्लैक हॉल किसी टाइम मसीन से कम नहीं होता लेकिन जाहिर है कि ये वेहवारिक नहीं है हाँ ये वाम हॉल से थोड़ा अलग जरूर है क्यूंकि इसमें विरोदाबास नहीं होता साथ ही फीडबेक से खुट को नश्ट भी नहीं करता लेकिन ये बड़ा ही खतरनाक है ये हमसे काफी दूर है और ये हमें भविस्य में बहुत दूर भी नहीं ले जाएगा गनीमत है कि हमारे पास काल यात्रा का एक और साधन भी है उसकी मदद से हम एक असली टाइम मसीन भी बना सकते है क्यूंकि वो हमारी आखरी लेकिन बहितरीन उम्मेद है अब हम जो बात करेंगे वो करना आसान तो बिलकुल नहीं है लेकिन हाँ ऐसा कर पाने का एक बड़ा साधारन तरीका जरूर है इसके लिए हमें बहुत तेजी से सफर करना होगा विशाल ब्लैक हॉल के गुरुत्वा करसन से बचने के लिए किये जाने वाले सफर से भी बहुत ज्यादाती जिसे इसकी वजह भी ब्रह्मान का एक अनोखा तत्य ही है ब्रह्मान की एक खगोलिय रफतार सीमा है दो लाख नव्यानवे हजार साथ सो ब्यानवे किलो मीटर प्रती सेकंड की स्पीड की उसे हम प्रकाश की रफतार कहते है उस रफतार से कोई भी चीज तेज नहीं चल सकती आपको साइद अजिब लग रहा होगा लेकिन यकीन मानिए ये विज्ञान के सबसे अहम सिद्धानतों में से एक है आप माने या ना माने लेकिन प्रकाश की रफतार से करीब की रफतार से भी सफर करके हम भविश्य की शेयर कर सकते है ऐसा कैसे होगा इसे समझने के लिए हम विज्ञान कथा फिल्मों की एक परिवहन सेवा की कल्पना करते है मान लिजे के हमारी पृत्वी के चारो और एक पटरी बिची है उस पटरी पल चलती है एक सुपर-फास्ट ट्रेन हम उस काल्पनिक ट्रेन को ही प्रकास की रफतार से ज्यादा से ज्यादा करीब ले जाकर देखेंगे कि वो किस तरह से एक टाइम मसीन बन सकती है इस पे सवार है भविश्य की एक तरफा सफर पे जाने बाले सैलानी ट्रेन की रफ़तार तेज से तेज होती जा रही है जल्दी ही वो पृत्वी की परिक्रमा करने लगती है लेकिन प्रकाश की रफ़तार तक पहुचने के लिए उसे बहुत ही तेजी से पृत्वी का चक्कर लगाना पड़ेगा एक सेकेंड में साथ बाल लेकिन हम लाग कोशिश क्यों ना कर ले ट्रेन कभी भी प्रकास की रफ़तार से नहीं चल पाएगी क्योंकि भौतिकी के नियम उसे रोकेगे हाँ इतना जरूर है कि वो प्रकास की रफ़तार के आसपास पहुच सकती है लेकिन तभी होगी एक असाधारन बात उस ट्रेन के अंदर बहार के मुकाबले वक्त काफी धीरे चलेगा वैसे ही जैसे ब्लैक होल के आसपास चलता है लेकिन उससे भी ज़्यादा धीरे ऐसा रफ़तार की सीमा को बचाने के लिए होता है और आप भी उसकी वज़े समझ सकते है आप एक कल्पना कीजिये के एक बच्चे ट्रेन की दिशा में दोड़ती है अगर हम उसके दोड़ने की रफ़तार को ट्रेन की रफ़तार से जोड़ दे तो उसकी रफ़तार च्यादा हो जाएगी ना तो क्या वो गलती से ही सही लेकिन रफतार की सीमा पार नहीं कर जाएगी लेकिन नहीं वो ऐसा नहीं कर पाएगी कुदरत का नियम ट्रेन में वक्त की रफतार को कम करके उसे ऐसा नहीं करने देगा वो इतनी तीजी से दोड़ ही नहीं सकती कि वो रफतार की इस सीमा को पार कर दे वक्त हमेशा रफतार की सीमा को बचाने के लिए अपनी रफतार कम कर देता है इसी तथ्य के आधार पर हम भविश्य में ज्यादा लंबी दूरी को तै कर पाएगे आप ये सोचिए कि ये ट्रेन एक स्टेशन से दो जनवरी दो हजार पचास को चलती है वो अगले सौ साल तक लगातार पृत्वी की परिक्रमा करती रहती है फिर एक जनवरी दो हजार एक सो पचास को वो रुक चाती है लेकिन उसमें बैठे मुसाफिरों के लिए तो सिर्फ हपते पर का ही समय बीता है क्योंकि ट्रेन के अंदर तो समय की रफतार इतनी कम हो गई थी जब वो ट्रेन के बाहर आते हैं तो उनके सामने वो दुनिया नहीं होती जब वो छोड़ के गए थे सिर्फ एक हपते में उन्होंने भविश्य में सौ साल का सफर कर लिया है बेशक उस रफतार से चलने वाली ट्रेन बना पाना तो नामुम्किन है लेकिन हमने उस ट्रेन के जैसी ही एक चीज़ स्विजल लैंड में जिनेवा में बना ली है एक पार्टिकल एक्सेलेरेटर जो दुनिया में सबसे बड़ा है जमीन में काफी गहराई में एक गोलाकार सुरंग बनी है जो करीब 26 किलोमीटर लंबी है जिसमें खर बहुत छोटे छोटे कंड बनते है जैसे ही इसे चलाया जाता है उनकी रफतार पलक चपकने से भी कम समय में शुन्य से एक करोड किलोमीटर प्रती गंटा पहुच जाती है अगर शक्ती बढ़ा दी जाए तो उनकी रफतार भी बढ़ जाएगी फिर एक वक्त आएगा जब वो एक सेकेंड में 11 बार चक्कर लगाने लगेगे यानि प्रकाश की रफतार से लगपक करीबी रफतार पर लेकिन ट्रेन की तरह वो भी उस प्रकाश की रफतार सीमा तक नहीं पहुच पाएंगे वो उस रफतार के 99.99 प्रतिसक करीब ही पहुच पाएंगे लेकिन ऐसा होने पर वो भी काल यात्रा करने लगेगे इसकी वजह ये है के वो कण है पाई मैसेन जिनकी उम्र बहुत कम होती है आम तोर पर वो सेकेंड के 25 अरव्वे हिस्से में ही तूट जाते है लेकिन उन्हें करीब करीब प्रकास की गती से चलाया जाता है तो उनकी उम्र 30 प्रतिसक तक बढ़ जाती है ये कंड असली काल यात्री है ये बात बस इतनी मामूली है अगर हम भविश्य की सेर पर जाना चाते है तो हमें ज्यादा से ज्यादा तेज जाना होगा बहुत तेज और मुझे लगता है कि ऐसा करने के लिए हमें अंतरिक्ष में जाना होगा भविश्य की काल यात्रा के लिए हमें रफ्तार बहुत ज्यादा तेज चाहिए इसके लिए हमें बनाना होगा एक ऐसा स्पेसक्राफ्ट जो एक बहुत बड़ी मसीन हो वो यान इतना बड़ा होना चाहिए कि उसमें इतना इंदन समा सके कि वो प्रकाश की गती से चल सके प्रकाश की उस खगोली ये सीमा की गती तक पहुचने के लिए ही उसे पूरी शक्ति से छे साल तक चलना पड़ेगा शुरू में तो उसे धीरे धीरे ही ले जाना होगा क्योंकि यान काफी बड़ा और भारी होगा लेकिन बाद में उसकी रफ़तार बढ़ाई जाएगी और वो लंबी दूरी तक जाने लगेगा सिर्फ हबते बर में वो गैस के रिशाल गोले नेप्चुन जैसे गरह तक पहुच जाएगे दो साल बाद लगतार चलने से वो प्रकाश की रफ़तार से आदी रफ़तार पा लेगा और हमारे सौर मंडल के काफी दूर तक पहुच जाएगा अगले दो साल बाद वो उस गती सीमा की 90 प्रतिशक गती पा लेगा फिर वो हमारे सबसे करीबी तारा मंडल अलफा सेंचुरी को पार कर लेगा पृत्वी से करीब पचास खरब किलो मीटर दूर जाने के बाद और अपने लॉंच के चार साल बाद उस यान पर हर घंटा पृत्वी के दो घंटे के बराबर होगा उसकी हालत भी उस विशाल ब्लैक होल के आसपास परिक्रमा करने वाले यान जैसी ही होगी और कहानी यही खत्म नहीं होती पूरी रफतार से उड़ता वो यान अगले दो साल बाद प्रकास की रफतार के निव्यान में प्रतिसक की रफतार के बराबर उड़ेगा उस रफतार पर यान में एक दिन प्रत्वी के एक साल के बराबर होगा तब हमारा वो यान भविश्य में उड़ान भरेगा वक्त की रफतार कम होने का एक फाइदा भी है इसका मतलब है के कम से कम सैध्दान्तिक रूप से तो हम कम से कम अपने जीवनकाल में ही असाधरन दूरी तै कर सकते हैं और इस रफतार से द्रश्य ब्रह्मान के छोड़ तक पहुचने में हमें सिर्फ 80 साल लगेगे लेकिन हमारे इस सफर का सबसे बड़ा रोमांच तो वो होगा के हम देख पाएंगे के हमारा प्रमान कितना अनोखा है हमारे प्रमान में अलग-अलग जगाहों पर वक्त की रफतार अलग-अलग होती है और हमारी theoretically सबसे बड़ी जो चीज है black hole वो काल और अंतराल दोनों पे असर डालता है ये वो जगए है जहां हमारे चारो और छोटे छोटे वाम होल है और ये एक ऐसी जगए है जहां सही विकास करके हम भौतिके के नियमों की अपनी जानकारी के बूते पर चौथे आयाम के पार भी जा सकते है हम भी काल या त्री बन सकते है दोनोलेज पर ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर बताए और अगर आप नए है तो हेल्दी ग्ञान के लिए दोनोलेज को जरूर सब्सक्राइब करे हैव अ गूड डे टेक केर